अब हम चलते हैं प्रश्न नंबर छः की तरफ, क्वेश्चन नंबर सिक्स। स्वास्थ्य शिक्षा का क्या उद्देश्य है? स्वास्थ्य रक्षा के उपयोगों का वर्णन कीजिए। What are the aims of hygiene education? Describe health care measures. स्वास्थ्य शिक्षा का ये उद्देश्य, एम्स ऑफ हाइजीन एजुकेशन। तो इसके लिए हमें क्या करना चाहिए? कहते हैं विद्यार्थियों को स्वास्थ्य शिक्षा निमित्त उद्देश्यों के ये आधार दी जानी चाहिए। बुरी आदतों से बचाव, ये अवॉइड बैड हैबिट्स। छात्र कई बार विद्यालय जीवन में अनेक बुरी आदतों तथा बुरे व्यसनों में फंस जाते हैं। इसमें कोई बुराई नहीं दिखाई देती, लेकिन कुछ समझ आने पर उनको अपनी गलती का एहसास होता है। अच्छे शिक्षक होने के नाते एवं स्वास्थ्य दृष्टिकोण के नाते प्रत्येक शिक्षक का ये पवित्र कर्तव्य है कि वे बालकों को इन बुरे व्यवसायों एवं बुरी आदतों से परिचित करा के दूर रखने की कोशिश करें। दूसरा पॉइंट आता है ऑलराउंड डेवलपमेंट। स्वास्थ्य शिक्षा का उद्देश्य छात्रों को सर्वांगीण विकास करना एवं राष्ट्रीय स्वास्थ्य में योगदान देना है। तीसरा आता है हेल्दी ईटिंग हैबिट, स्वस्थ जीवन की आदत। छात्रों को स्वस्थ जीवन बिताने का अभ्यास डालने के लिए तथा उनको स्वास्थ्य रक्षा के उपाय ये बताने के लिए। आगे हम चलते हैं चौथा पॉइंट, स्वास्थ्य वातावरण का निर्माण, क्रिएटिंग ए हेल्दी एनवायरनमेंट। विद्यालय के इस प्रकार के वातावरण को बनाना ही छात्र स्वयं की शारीरिक स्वास्थ्य की ओर आकर्षित हों तथा इसे प्राप्त करने का प्रयास करें। इनके अंतर्गत शारीरिक स्वास्थ्य प्रतियोगिता आदि करना कराना तथा स्वास्थ्य की पारितोषिक देना भी विद्यालय का कार्य होना चाहिए। पांचवा पॉइंट है इंटरेस्ट इन हेल्थ केयर, स्वास्थ्य रक्षा के प्रति रुचि। छात्रों के मानसिक स्वास्थ्य को तो शिक्षक ज्ञान देकर तथा उनकी परेशानियां दूर करके बना सकते हैं, लेकिन मानसिक स्वास्थ्य के साथ साथ शारीरिक स्वास्थ्य भी अत्यंत आवश्यक है। शिक्षकों को बालक में शारीरिक स्वास्थ्य के प्रति रुचि पैदा करनी चाहिए। इस प्रकार बालक शारीरिक तथा मानसिक दोनों प्रकार के विकास की ओर ध्यान देंगे।
अब है हेल्थ केयर मेजर्स, स्वास्थ्य रक्षा के उपाय। अब इसमें सबसे जो पहला है विद्यालय में सफाई तथा स्वच्छता, cleanliness and hygiene in school. विद्यालय के नियमित रूप से सफाई का होना बहुत ज़रूरी है। विद्यालय एक ऐसा स्थान है यहाँ पर सभी प्रकार के छात्र आते हैं, छात्र चाहे कैसे भी क्यों ना हों, यदि उनके स्वस्थ स्वच्छ रहना एवं सफाई रखना सिखाया जाएगा तो वह निश्चित रूप से इसके प्रति सही रहेंगे। इसके अतिरिक्त विद्यालय भवन की सफाई भी वहाँ के नौकरों द्वारा नियमित रूप से होनी चाहिए। विद्यालय के मूत्रालय को नियमित रूप से साफ करके उसमें फिनाइल डाला जाना चाहिए। विद्यालय का कोई भी स्थान गंदा ना रहे, इस बात की पूर्ण जानकारी छात्र एवं शिक्षकों को रखनी चाहिए। दूसरा है विद्यालय का वातावरण, एनवायरनमेंट ऑफ स्कूल। विद्यालय का वातावरण विद्यालय स्वास्थ्य के अंतर्गत आने वाला महत्वपूर्ण विषय है। विषय का अंतर्गत जैसा होगा छात्र भी निश्चित रूप से वैसा ही होंगे। गंदगी जगह स्थित तथा टूटे फूटे भवन वाले विद्यार्थी प्रायः गंदे ही देखे गए हैं। इसका एक भी मनोवैज्ञानिक कारण है। यदि बालक अच्छे समाज से संबंध रखता है और स्वस्थ दृष्टिकोण रखता है, किंतु आदि किंतु यदि विद्यालय गंदा है, वहाँ का वातावरण दूषित है, तो बालक अपने आप को उसी के ही अनुकूल बनाए तथा बालक का स्वास्थ्य संबंधी दृष्टिकोण भी बदल जाएगा। स्वास्थ्य रक्षा संबंधी उपयोगों के अंतर्गत यह बहुत ज़रूरी है कि विद्यालय का वातावरण दूषित ना हो तथा विद्यालय अच्छी तरह एवं खुले हुए स्वास्थ्य स्थान पर हो। तीसरा तीसरा है शुद्ध वायु तथा प्रकाश की व्यवस्था, pure air and lighting system. स्वस्थ रहना और रहने और रखने के लिए शुद्ध वायु का होना बहुत ज़रूरी है। शुद्ध वायु के ना होने पर दूषित वायु से बहुत से रोग हो जाते हैं, इसलिए विद्यालय में शुद्ध वायु का होना बहुत ज़रूरी है। विद्यालय में शुद्ध वायु का आवागमन तभी हो सकता है जब भी विद्यालय अच्छी जगह स्थित हो। विद्यालय भवन के कमरों में पर्याप्त खिड़कियाँ तथा रोशनदान हो। अच्छा फर्नीचर, गुड फर्नीचर। शुद्ध वायु तथा प्रकाश के साथ साथ ये भी आवश्यक है कि छात्र जिस फर्नीचर को बैठने एवं लिखने के काम में लें वह अच्छा होना चाहिए। बैठने में सुविधाजनक तथा लिखने में भी सुविधाजनक फर्नीचर के होने से छात्रों का स्वास्थ्य अच्छा बना रहेगा। बहुत से विद्यालयों में अन्य बातों का तो बहुत ध्यान रखा जाता है, किंतु फर्नीचर पर किसी प्रकार का ध्यान नहीं दिया जाता। इससे छात्रों की रीढ़ की हड्डी तथा शरीर के अन्य अवयवों पर जोर पड़ता है। परिणाम स्वरूप छात्रों का स्वास्थ्य खराब हो जाने का भय बना रहता है। पांचवा पॉइंट है छात्रों का स्वास्थ्य निरीक्षण, हेल्थ टेस्ट ऑफ स्टूडेंट्स। विद्यालय के उच्च अधिकारियों को चाहिए कि वह वर्ष में एक या दो बार छात्रों की डॉक्टरी जांच कराएं। विद्यालय में प्रवेश लेने के समय से लेकर प्रत्येक वर्ष छात्रों के स्वास्थ्य की जांच होती रहनी चाहिए। यदि छात्र रोगी हों तो उनके माता-पिता को उनके रोग रोगों की सूचना आदि दे देनी चाहिए। माता-पिता का ये कर्तव्य है कि वह छात्रों के रोग का उचित उपचार कराएं, उसके बाद उसे विद्यालय में भेजें। छठा पॉइंट है आहार का संतुलित होना, बैलेंस डाइट। विद्यालय में दोपहर में दिए जाने वाले आहार का संतुलन होना स्वास्थ्य का दृष्टि से अत्यंत ही महत्वपूर्ण है। आहार में दी जाने वाली वस्तुएं तथा स्वास्थ्य होनी चाहिए। संतुलित आहार से छात्रों के स्वास्थ्य में वृद्धि होगी एवं पूर्ण शारीरिक विकास होगा। आखिरी पॉइंट, सातवां पॉइंट है कि विद्यालय की समय सारणी, टाइम टेबल ऑफ स्कूल। विद्यालय की समय सारणी ऐसी होनी, ऐसी हो जिससे छात्र का अध्यापकों के स्वास्थ्य पर बुरा प्रभाव ना पड़े। समय सारणी बनाते समय इस बात का पूर्ण ध्यान रखना पूर्ण ध्यान रखना चाहिए कि प्रत्येक विषय को सिली सिलेबस तथा छात्रों की रुचि अनुसार रखना चाहिए। इस बात का पूर्ण ध्यान रखना चाहिए कि मानसिक थकान छात्रों तथा अध्यापकों को ना हो। विद्यालय में समय समय पर विभिन्न प्रकार की खेल प्रतियोगिताएं भी होनी चाहिए। शरीर रक्षा के प्रति छात्रों में रुचि उत्पन्न करने के लिए उन्हें पारितोषिक भी वितरण किए जाने चाहिए। इस प्रकार की व्यवस्था से छात्रों के स्वास्थ्य में वृद्धि होगी। धन्यवाद।